नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel madhukipathshala पर। आज हम डिस्कस करेंगे HTET PGT English 2019 का क्वेश्चन पेपर, जिसमें काफ़ी सारे पॉइंट्स जो हैं वो एक्स्ट्रा भी उसके अलावा हम डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, match the match and complete the proverbs. A bird in hand, a bird in hand जो होता है उसका क्या रहेगा हमारे पास, is worth two in the bush, यानी कि झाड़ी में अगर दो पक्षी हैं हमारे पास उससे बेटर है हमारे पास एक है तो वो ठीक है। Don't count your chickens before they hatch, मतलब कि हैच होने से पहले अपने चिकन्स को काउंट करना गलत रहता है, यानी कि जो चीज़ हमारे पास आई ही नहीं, ख्याली पुलाव बनाने से अच्छा है कि जो चीज़ हमारे हाथ में है उसी को हम ज़्यादा बेटर समझें। A rolling stone gathers no moss, यानी कि जो लुढ़कता हुआ पत्थर होता है कभी भी वो मॉस गेन नहीं करता। और लास्ट क्या है, a drowning man which will clutch at a straw, यानी कि डूबते को तिनके का सहारा। तो इस वजह से हमारे पास क्या हो गया, ए का जो थर्ड पोर्शन है वो चला जाएगा, ठीक है। Then before they hatch का बी पोर्शन चला जाएगा, then C and then D. इस तरीके से क्या बना हमारे पास, डी सी ए बी, है ना। तो आप ये ले सकते हो third fourth second first, third fourth second first में हमारे पास सेकंड ऑप्शन जा रहा है, ये हमारे पास करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following sentence has a gerund. हमें इसके अंदर जेरेंड बताना है। He found that parking was difficult. अब देखिए इसमें मैं सारी चीज़ें एक्सप्लेन करूंगी आपके साथ कि ही फाउंड that, अब इसने कहा है कि उसने पाया कि, अब इसमें ये तो क्या हो गया हमारे पास रिपोर्टेड स्पीच का जैसे पार्ट होता है, पार्किंग वॉज डिफ़िकल्ट। अब ये जो है क्या हो गया, पार्किंग नाउन का काम कर रहा है, then was हमारे पास वर्ब हो गया और डिफ़िकल्ट हमारे पास उसका एडजेक्टिव हो गया। तो अब इसने क्या किया कि पार्किंग के बारे में बात की है तो ये first form plus I N G बन रही है और नाउन का काम भी कर रही है। जो जेरेंड होता है वो हमारे पास क्या करता है, यही चीज़ तो प्ले करता है कि वो first form plus I N G भी होना चाहिए और नाउन भी होना चाहिए। तो फर्स्ट में ही हमारा आंसर मिल गया हमें। This is he was waiting for a train. अब देखो हमारे पास क्या हुआ, वोज हमारे पास ये, ये क्या हो गया, पास्ट कंटिन्यूस के साथ बिलोंग करता है और first form plus I N G है, तो ये हमारे पास पार्टिसिपल की तरह काम कर रहा है। I saw flames rising and heard people shouting, तो ये क्या गया यहाँ पे एडजेक्टिव का काम कर रहा है। फ्लेम्स कैसे राइजिंग होती हुई, हर्ड पीपल, पीपल कैसे शाउटिंग करते हुए, तो एडजेक्टिव का अगर first form plus I N G जो होता है हमारे पास एडजेक्टिव का काम करे तो वो हमारे पास क्या होता है, पार्टिसिपल होता है, तो प्रेजेंट पार्टिसिपल होता है। तो इसलिए हमारे पास हमारे फर्स्ट क्वेश्चन ही हमारा क्या रहेगा, करेक्ट रहेगा। I found him standing at the door, उसे कैसा पाया, स्टैंडिंग, खड़ा हुआ पाया, तो किसकी विशेषता बता रहा है, हिम की बता रहा है, तो ये भी ये भी एडजेक्टिव हो गया। तो जेरेंड हमारे पास क्या आएगा, पार्किंग आएगा। नेक्स्ट देखिए, in which one of the following poems William Wordsworth is enchanted and moved by single girl's song. Tintern Abbey, I wanted, I wandered lonely as a cloud, the world is too much with us and the solitary reaper. ये देखिए इसमें हमारे पास क्वेश्चन इसने पूछा है कि जिसमें एनचेंटेड है and moved by a single girl's song, एक लड़की का सॉन्ग सुनता है और मूव हो जाता है, यानी कि मूव इन the उसका हृदय परिवर्तन हो जाता है, पिघल जाता है, तो वो सोलिटरी रीपर है हमारे पास। आंसर यही है। लेकिन ये तीनों पोएम्स जो हैं ये भी किसकी लिखी हुई हैं, विलियम वर्ड्सवर्थ की ही लिखी हुई हैं, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, The famous line nothing is so necessary for a young man as the company of intelligent womens from, तो Leo Tolstoy War and Peace, Charles Dickens Oliver Twist, George Orwell's Animal Farm and Graham Greene's The Power and Glory. तो इसमें हमारे पास जो फर्स्ट ऑप्शन है Leo Tolstoy War and Peace, ये हमारे पास इसका करेक्ट आंसर रहेगा। Next question, which of the following is not a synonym of economical. देखिए प्रूडेंशियल, प्रूडेंशियल का मतलब क्या होता है? इंटेलिजेंस, या फिर हम इसमें आ, क्या यूज़ करेंगे, इकोनॉमिकल, ठीक है। अभी मुझे याद आ रहा था ये, यही मतलब होता है इसका, प्रीडोमिनेंट, प्रूडेंशियल का मतलब होता है इकोनॉमिकल, ठीक है। थ्रिफ्टी का मतलब क्या हो जाएगा हमारे पास, इकोनॉमिकल, एंड एक्स्ट्रावेजेंट का मतलब होता है खर्चीला, जो बहुत ज़्यादा खर्च करता हो, ठीक है। और फ्रगल का मतलब, फ्रूगल का मतलब होता है इकोनॉमिकल। तो इसका मतलब हमारे पास क्या हो गया, तीन जो ये वर्ड हैं प्रूडेंशियल, थ्रिफ्टी एंड फ्रूगल, ये तीनों का ही हमारे पास इकोनॉमिकल होता है, जो इसके साथ सिनोनियम जा रहा है, ठीक है। इसने पूछा है कि नोट जो इसका सिनोनियम नहीं है वो क्या हो जाएगा, एक्स्ट्रावेजेंट हो जाएगा, इसका मतलब होता है खर्चीला। नेक्स्ट देखिए, if you were up in arms you would be. अब इसने ये एक तरह का जो है यहाँ पे फ्रेज दे दिया है हमें, up in arms. Up in arms का मतलब क्या होता है, प्रोटेस्टिंग एंग्रीली अगेंस्ट समथिंग। किसी के बारे में अगर हम क्या करते हैं, कोई भी प्रोटेस्ट कर रहा है, uh, कोई भी हमें सप्रेस करने की कोशिश कर रहा है, तो हम प्रोटेस्ट करके उसको क्या करते हैं, एंग्रीली उसके खिलाफ हो जाते हैं, तो वो हो जाएगा हमारे पास होल्डिंग समवन you love, ऐसा तो होगा नहीं। प्रोटेस्टिंग स्ट्रांगली, ये हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा, प्रोटेस्टिंग स्ट्रांगली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following sentences has a noun clause. Noun clause हमें बताना है। नाउन क्लोज का मतलब ही हमारे पास क्या हो जाएगा, जो नाउन की तरह बिहेव करता होगा, ठीक है, जो नाउन की तरह बिहेव करता होगा। तो कौन सा है, because you have done this I shall punish you, क्योंकि तुमने ऐसा किया है इसलिए मैं तुम्हें पनिश करूँगा। And they went where living was cheaper. देखो जब हमारे पास वेयर वगैरह की अगर बात की जाती है तो वो हमारे पास एडवर्ब क्लोज की बात करता है। किसकी बात करता है, एडवर्ब क्लोज की बात करता है, तो इसलिए हमारे पास ये ऑप्शन तो जाएगा नहीं, ठीक है। That you have come pleases me, that you have come, अब इसमें हमारे पास क्या हुआ कि जो तुम आ, कि तुम आए, ठीक है, that you have come pleases me, उससे मुझे अच्छा लगा। तो अब हमारे पास ये पूरा का पूरा क्या हो गया, एक सब्जेक्ट की तरह काम कर रहा है, प्लीजेज मुझे अच्छा लगना, ये वाली चीज़ आ जाएगी, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये वर्ब हो गई, ये नाउन की तरह बिहेव कर रहा है, ये वर्ब हो गई, ये फिर से हमारे पास एक ऑब्जेक्ट आ गया। तो एक सब्जेक्ट बना, सब्जेक्ट हमारे पास क्या हुआ, नाउन हुआ, तो नाउन हमारे पास ये क्या हो गया, नाउन क्लोज आ गया। <clears throat> क्लोज का मतलब क्या होता है कि एक वर्ड ना होकर के वो हमारे पास क्या हो, एक फ्रेज हो या फिर एक सेंटेंस होता है, ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं, नाउन क्लोज कहते हैं, ठीक है। और वो नाउन की तरह बिहेव जरूरी करना चाहिए। Because you have done this I shall punish you, तो ये हमारे पास अलग से हो गया क्योंकि तुमने ऐसा किया था। अब ये तो एक कंपाउंड सेंटेंस की तरह जुड़ा हुआ है कि I shall punish you because you have done this, ठीक है। If you do not hurry you will miss the train, ये हमारे पास कंडीशनल सेंटेंस हो गया, तो इसलिए हमारे पास ये नहीं जाएगा, ठीक है। ये हमारे पास नाउन क्लोज का थर्ड एग्जाम्पल इसका सही रहेगा।
What is the word for a play on words? Yes, play on words में जो हमारे पास एक लिटरेरी टर्म आती है वो हमारे पास क्या आती है, पन की आती है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, पन हो जाएगा। Fill in the blank with the correct option, this house dash to me. अब देखो दिस हाउस हमारे पास क्या है, सिंगुलर है, ठीक है, और सिंगुलर के हिसाब से या तो हमारे पास प्रेजेंट इंडेफिनिट जाएगा तो फर्स्ट फॉर्म प्लस एस या ई एस जाएगा, या फिर हमारे पास सेकंड फॉर्म जानी चाहिए या विल प्लस फर्स्ट फॉर्म जानी चाहिए, ठीक है। तो ये प्रेजेंट के लिए, ये पास्ट के लिए और ये फ्यूचर के लिए। तो बिलोंग्स, इसमें हमारे पास ऑप्शन है बिलोंग्स, ये क्या बन गया, फर्स्ट फॉर्म प्लस एस बन गया, तो ये हमारे पास सही ऑप्शन आ सकता है इसके साथ कि this house belongs to me, ये तो है ही है, बाकी अगर है कि भी नहीं है वो देख लेते हैं। इज़ बिलोंगिंग टू मी, ठीक है, this house is belonging to me. हम को-, कोशिश करते हैं कि जब इस तरह की वर्ब्स होती हैं उनको, अ, कंटिन्यूस सेंटेंस में नहीं लेते हैं। Has been belonging and had belonging, had belonging तो वैसे ही गलत हो गया, और हैज़ बीन बिलोंगिंग, अ, जो हमारे पास रहता है has been plus first form I N G, तो काफ़ी जब इसमें सिंस और फॉर यूज़ किया जाता है, या फिर आप कहिए कि काफ़ी सालों से ये मेरे साथ बिलोंग कर रहा है, ऐसा तो नहीं होगा ना, तो इसलिए हमारे पास फर्स्ट ऑप्शन ही इसका करेक्ट हो जाएगा, belongs to me. Arrange the facts from Einstein's life in chronological order. अब क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में हम इसको अरेंज करना है, तो क्या है, he was a university graduate and employed. Einstein was born in the German city of Ulm and the, he published his general theory of relativity and Einstein joins at university in Zurich. अब देखिए पहले तो वो पैदा होगा, इसलिए हमारे पास फर्स्ट ऑप्शन क्या रहता है, बी रहता है। बी हमारे पास 1 2 3 3 में है, तो ऑप्शन बी तो हमारा चला गया, इसलिए ये खत्म हो जाएगा। दूसरा क्या होगा कि पहले, अ, थ्योरी, अ, अ, पब्लिश होने से पहले उसको ग्रेजुएट होना जरूरी है, ग्रेजुएट होने के लिए वो यूनिवर्सिटी में एंटर करेगा, तो Einstein joins university in Zurich, Zurich में उसने एंटर किया। अब देखिए इसमें डी ऑप्शन हमारे पास इन दोनों में है, ये वाला नहीं है, तो ये ऑप्शन खत्म हो गया। इसलिए थर्ड हमारे पास क्या रहेगा कि वो ग्रेजुएशन लेगा, he was a university graduate and employed, इसलिए ए ऑप्शन हो गया हमारे पास, ए इसमें है, इसमें नहीं है, तो ये ऑप्शन भी चला गया, तो हमारे पास ए ऑप्शन इसका सही हो गया। कैसे किया हमने ये कि, अ, वो पहले पैदा हुआ, फिर उसने यूनिवर्सिटी ज्वाइन की, फिर उसने ग्रेजुएशन किया, and then he publish his general theory of relativity. Next question देखिए, William Saroyan's the summer of the beautiful white horse is a story about. ये हमें बताना है कि ये किस किसकी स्टोरी है। ये हमारे पास the summer of the beautiful white horse में a delightful and mysterious dream और an adventurous journey on a magnificent horse, two poor American boys who belong to a tribe whose hallmarks are trust and honesty. तो ये क्वेश्चन का ऑप्शन हमारे पास ठीक रहेगा, थर्ड ऑप्शन करेक्ट है। और ये क्लास 11 का जो है, अ, एक, अ, चैप्टर है, तो आप क्लास 11 को जो है pgt के अंदर जरूर कवर कर रहे हैं। मैंने पहले भी बताया था नाइन टू ट्वेल्व आपको जरूर कवर करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, The central theme of the famous poem is a conversation between a young man and a young woman on the nature of beauty. इसमें हमें बताना है, चार ऑप्शंस हैं कि सेंट्रल थीम बतानी है, एक फेमस पोएम है जिसमें हमारे पास एक यंग मैन और यंग वुमन का क्या होता है, नेचर ऑफ ब्यूटी पे कॉन्वर्सेशन होता है। तो इसमें क्या क्या है option, the ball poem, The Tiger in the Zoo, Fire and Ice and For Annie Gregory. तो इसमें मेरे पास फोर्थ ऑप्शन सही रहेगा, फॉर एनी ग्रेगरी। और ये जो है चैप्टर हमारे पास पोम है, ये कौन सी क्लास से है? ये हमारे पास टेंथ क्लास से है। Again nine to twelve you have to cover from N C E R T. Fill in the blank in the given sentence with an appropriate idiom. If I were you, I would dash until the situation improves. अब इसमें हमारे पास चार ऑप्शन दिए हुए हैं, उसके अंदर से हमें छाटना है कि इफ़ आई वर यू, अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो I would dash until the situation improves. तो जब तक सिचुएशन इंप्रूव नहीं होती तब तक मैं क्या करता। तो इस तरीके का ऑप्शन हमारे पास है। क्या है? Bang bang your head against a brick wall, कि मैं अपना जो भी एक वॉल होती है उसकी तरफ सिर जो हैंग करके बैठा रहता, ठीक है। Bring things to a head, जो दिमाग में अपनी कोई चीज़ें लेकर आता। लाफ माई हेड ऑफ, और सिर झुका के मैं जो है हंसता। कीप माई हेड डाउन, क्या मैं अपने हेड को डाउन रखता। तो इस वजह से ये हमारे पास ऑप्शन फोर्थ हमारे पास इसका करेक्ट जाएगा कि कीप माई हेड डाउन, ये जो है करेक्ट आंसर है वन जीरो थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Adrienne Rich in her poem Aunt Jennifer's Tigers addresses the constraints of married life of woman experiences, यानी कि जो मैरिड लाइफ होती है उसमें जो भी लिमिट्स रहती हैं उनके बारे में बात करती है। Celebrates the beauty and strength of the tiger, tiger की ब्यूटी और स्ट्रेंथ की बात करती है। Praises the creator of the magnificent beast, यानी कि मैग्निफिकेंट बीस्ट यहाँ पे कौन हो गया, टाइगर हो गया, उसकी जो क्रिएटर की प्रेज करती है यानी कि गॉड की। Illustrates the relationship between the hunter and the tiger, hunter और टाइगर के बीच में क्या रिलेशन होता है उसको इलस्ट्रेट करते हैं। तो इसमें हमारे पास वन जीरो फोर में फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट रहेगा, address is the constraints of married life of woman experiences. Next question है, fill in the blanks in the sentences below by choosing the correct personal pronouns. इसमें पर्सनल प्रोनाउंस हमें चूज करने हैं। A man kidnapped a little girl and hid. अब देखो किडनैप किया किसको, लिटिल गर्ल को, और उसको छुपा लिया। तो इसका मतलब हमारे पास इसका प्रोनाउन यूज़ करेंगे तो हर आएगा कि हिड हर, उसको छुपा लिया, in a bungalow in the outskirts of the city, ठीक है। तो इसमें हर हमारे पास कहाँ कहाँ है, तीन ऑप्शंस में है, मैं थोड़ा और ऊपर करूँगी इसे, ठीक है। फर्स्ट में, सेकंड में और थर्ड में। तो ये थर्ड में नहीं, फर्स्ट में, थर्ड में और फोर्थ में। तो सेकंड ऑप्शन हमारे पास इसमें निकल गया, हर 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 चल रहा है। उसके बाद हमारे पास आएगा कि he sent her parents a ransom, यानी कि रैंसम होता है फिरौती मांगना, ठीक है। तो उसने क्या किया कि उसने भेजा, ही सेंट, तो ही हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ पे है ही, ठीक है, और इस ऑप्शन में है, इसमें नहीं है इसलिए हमारे पास ये कट हो गया। Then he sent her parents, her parents हमारे पास क्या हो जाएगा, ये वाला आ जाएगा। तो यहाँ तक ही अगर हम देखेंगे तो भी चलेगा, लेकिन द पेरेंट्स को नहीं बोलेंगे, द पेरेंट्स कौन से पेरेंट्स, उसके पेरेंट्स की बात हो रही है ना यहाँ पे, तो इसलिए द पेरेंट्स नहीं आएंगे, हर पेरेंट्स की बात आएगी। तो ये तीन ऑप्शन खत्म हो गए, ये रह गया। अब फिर भी इसको पूरा पढ़ के जरूर देखेंगे। He sent her parents a ransom not telling them, उनको बोला कि टू लीव फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़, पचास हज़ार रुपये नियर द पोस्ट ऑफिस छोड़ने के लिए, outside the head of head post office. The man said, said He would then send a map showing them daughters whereabout, their daughters, यहाँ पे दो ब्लैंक है, showing them their daughters whereabout, ठीक है, ये दो ब्लैंक थे इसलिए यहाँ पे स्किप हो गया, देम देयर, ठीक है। तो ये हमारे पास फोर्थ ऑप्शन जो होगा इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास है 106, who is the author of the book Farm Haven Lake. Farm Haven Lake के कौन है? विक्रम सेठ है, बस सीधा ही याद रख लीजिए इसको। A person who lives loves mankind in general is, जो मैनकाइंड को पसंद करता है। टिमिड तो कौन होता है? डरपोक होता है। फिलैंथ्रोपिस्ट का मतलब क्या होता है? सेम को आंसर हमारे पास यही है कि जो ह्यूमन काइंड से लव करता है वो फिलैंथ्रोपिस्ट होता है। फेमिनिस्ट होता है जो ह्यूमन ट्रेट्स के बारे में बात करता है, या फिर आप कह लीजिए कि जो ह्यूमन ट्रेट्स को पसंद करता है। एमेचर, एमेचर जो होता है शौकिया, या फिर आप कहिए कि who takes part in activity for pleasure, किसी भी एक्टिविटी में जो है पार्टिसिपेट करता है, ठीक है, स्पोर्ट एक्टिविटी हो या कुछ भी, तो एमेचर होता है वो। तो वो हमारे पास तीनों के मीनिंग हमें जरूर पता होना चाहिए। अब आंसर जो रहेगा हमारे पास फिलैंथ्रोपिस्ट रहेगा। नेक्स्ट है which of the following is simple sentence. Simple sentence हमें बताना है। देखिए हमारे पास वैसे मोस्टली तीन तरह के सेंटेंसेस को कवर करते हैं। एक सिंपल सेंटेंस होता है, एक हमारे पास कंपाउंड सेंटेंस होता है जिसमें कंजक्शंस के साथ जो हैं दो सेंटेंसेस जुड़े हुए होते हैं। एक कॉम्प्लेक्स होता है जिसमें हम कंडीशंस के बारे में बात करते हैं। तो I was surprise when I heard his dismissal, मैं सरप्राइज था जब मैंने उसके डिसमिसल की बात करी, तो व्हेन से ये जुड़ा हुआ है, ठीक है, व्हेन से ये जुड़ा हुआ है, तो ये हमारे पास सिंपल नहीं कंपाउंड है। He gave a sterling performance in his debut itself, ये ठीक है कि उसने जब भी उसका डेब्यू था तब उसने क्या दिया, sterling performance, beautiful performance, wonderful performance उसने दी। एज आई वॉज बिजी, क्योंकि मैं बिजी था, I could not meet them, इसलिए मैं मिल नहीं सकता था। तो ये हमारे पास कॉम्प्लेक्स सेंटेंस जाएगा। The doctor took all precautions still his conditions deteriorated, तो इसमें क्या हुआ, स्टिल ये इसके स्टिल के साथ जुड़ा हुआ है। वैसे तो ये एज के साथ भी जुड़ा हुआ है, इसको भी हम कंपाउंड कहते हैं कि I could not meet him as I was busy, ये कंपाउंड ही है, ये कॉम्प्लेक्स नहीं है। तो ये सारे सारे कंपाउंड हो गए। एक जो हमारे पास सेकंड ऑप्शन है ये हमारे पास करेक्ट हो जाएगा, he gave a sterling performance in his debut itself. Next देखिए, Malcolm in Macbeth is Duncan's. अब यहाँ पे बताया है कि मैल्कम जो है मैकबेथ में, ये मैकबेथ जो है विलियम शेक्सपियर का प्ले है, ठीक है, उसके अंदर ये पूछता है कि मैल्कम जो है उसका क्या लगता है, तो आई थिंक ये उनका एल्डेस्ट सन रहेगा। Yes, fourth option is correct. Which of the following is not written by Percy Bysshe Shelley, यानी कि P B Shelley, Ozymandias, Christabel और to the west wind, to a skylark. तो जो क्रिस्टाबेल है, क्रिस्टाबेल हमारे पास किसकी पोम है, एस टी कोलरिज की पोम है। किसकी है, एस टी कोलरिज की, तो इसलिए हमारे पास आंसर बी इसका करेक्ट आ जाएगा। बाकी Ozymandias, ode to the west wind and to a skylark, ये तीनों ही हमारे पास किसकी है, पी बी शेली की है। Next question, which of the following is misspelled, हमें बताना है कि इसके अंदर कौन सी मिसपेल्ड है। तो ड्रामेटोलॉजी, ऑफ्थेम ऑफ्थेल्मोलॉजी एंड गाइनो गाइनोकोलॉजी जो है इसके अंदर गलत है हमारे पास। स्पेलिंग हमारे पास क्या आ जाती है, ये आएगी G Y N A E C O L O G Y, ठीक है। गायनोकोलॉजी हमारे पास इसकी करेक्ट स्पेलिंग आएगी, इसमें ई ए ई नहीं लगाया हुआ है इसलिए गलत हो जाएगा, और पैडागोजी, तो ये तीनों स्पेलिंग हमारे पास करेक्ट है, बस हमारे पास सी ऑप्शन गलत हो जाएगा। देन हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, which poem begins with the following lines, in the city of which I sing there was a just and placid king. The tale of Melon City by Vikram Seth, in the bazaars of Hyderabad by Sarojini Naidu. ये हमारे पास करेक्ट आंसर आ जाएगा 112 का 1 ही आ जाएगा, ठीक है। In the city of which I sing, तो कौन सी सिटी की बात हो रही है? Tale of Melon City by Vikram Seth. बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप कवर जरूर कर लेंगे, ठीक है। Next is which of the underline word in the following sentence is incorrect. हमें बताना है कि इसके अंदर इनकरेक्ट कौन सा है। Advertisements can be extremely useful if they were honest and help you decide what to buy. अब देखो अगर हमारे पास आ, सारी चीज़ें क्या हैं, प्रेजेंट में जा रहा है कि कैन बी, ठीक है, और वर हमारे पास पास में चला गया, help you decide what to buy, तो इसमें हमारे पास वर नहीं आना चाहिए कि इफ़ दे आर ऑनेस्ट. अब एडवर्टीजमेंट जो है एक्सट्रीमली यूजफुल कब हो सकती हैं, जब हैं या थी, थी तो हो नहीं सकता ना कि जब वो अगर वो थी होती, ठीक है, तो इसलिए हमारे पास क्या करेंगे, दे आर लिखेंगे यहाँ पे, they are honest and were you help you decide what to buy, इसलिए हमारे पास वर थर्ड ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। Which among the following plays of Shakespeare is not a tragedy, इसमें से कौन सी हमारी जो है शेक्सपियर की ट्रेजेडी नहीं है, तो इसमें हमारे पास आ जाएगा टेम्पेस्ट, ठीक है, ये ट्रेजी कॉमेडी है, ठीक है, ये ट्रेजेडी नहीं है। नेक्स्ट है which of the following is a synonym of impromptu. Impromptu यानी कि कहते हैं कि जब हम आ, क्या करते हैं, आ, कुछ भी प्लान किए बिना अगर हम कोई परफॉर्मेंस देते हैं तो वो इम्प्रॉम्प्टिव होता है। तो स्पॉन्टेनियस, स्पॉन्टेनियस का मतलब होता है नॉट प्लान्ड, यही आ गया हमारे पास not planned. Pre mediate, pre meditated, pre meditated का मतलब होता है पहले से जो मेडिटेट किया गया हो या फिर आप कह सकते हो प्लान किया गया हो। कंसीडर्ड, इसका मतलब हमारे पास क्या हो जाएगा कि you have, you are going to think about something closely and rehearsed तो है ही है, रिहर्सल करना, तो ये तीनों हमारे पास सेम मीनिंग है, आपस में सिनोनियम है, और ये जो है हमारे पास इसके लिए आ जाएगा स्पॉन्टेनियस। नेक्स्ट देखिए, which of the following is not a story by Saki. Saki अब हमारे पास एक राइटर हैं, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि साकी जो है वो किसके लिए यूज़ किया गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर राइटर हैं ये, ठीक है। सो साकी की जो है स्टोरी नहीं है। Mrs Packletide's tiger, the open window, the gift of Maggie and the lumber room. तो इसमें हमारे पास कौन सा है, the gift of Maggie. The gift of Maggie जो है ओ हेनरी की है, ओ हेनरी, ठीक है। ये किसकी स्टोरी है, ओ हेनरी की स्टोरी है, जिसमें हमारे पास एक क्रिसमस गिफ्ट जो है दिया जाता है, वो एक हस्बैंड होता है और एक वाइफ होती है, उन दोनों की एक बहुत ही प्यारी सी स्टोरी है द गिफ्ट ऑफ मैगी, ठीक है। 1905 में इसको पब्लिश किया गया था, 1905 में। नेक्स्ट हमारे पास है dash is a political system that separates people according to their race. Race मतलब आप कह सकते हो उनकी कलर के अकॉर्डिंग, उनकी जाति के अकॉर्डिंग जो है उनको जो है अलग किया जाता है। तो apartheid, anarchy, democracy and plutocracy. तो इसमें हमारे पास क्या जाएगा, एपर्थीड जाएगा। इसमें हमारे पास आपका अफ्रीकन और अमेरिकन की जो एक फ़ाइट रहती है उसको आप लेकर के चल सकते हैं, क्योंकि उनको रेस के अकॉर्डिंग ही, उनके कलर के अकॉर्डिंग ही उनको क्या किया गया है, अलग थलग किया गया है। लेकिन बाकी को हम डिस्कस कर लेते हैं। एनार्की का मतलब होता है a situation in which there is no government. हमारे पास क्या लिखेंगे हम, नो गवर्नमेंट। एनार्की का मतलब होता है जहाँ पे कोई गवर्नमेंट नहीं होती, ऐसी सिचुएशन। डेमोक्रेसी का आपको पता ही है, by the people, for the people and of the people, जो हमारे पास डेमोक्रेसी होती है, गवर्नमेंट होती है। प्लूटोक्रेसी में हमारे पास government by the wealthy people, जो वेल्दी पीपल हैं, अमीर लोग हैं, ठीक है, उनके द्वारा अगर गवर्नमेंट चलाई जाती है तो उसको क्या बोलते हैं, plutocracy. Identify the sentence with a metaphor. Metaphor हमें बताना है इसके अंदर। तो क्या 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 ऑप्शंस हैं। The camel is the ship of desert. अब देखो कैमल जो है वो शिप नहीं हो सकता है ना, लेकिन हमने फिर भी उसको क्या बोल दिया, एक रूपक की तरह बता दिया कि कैमल ही क्या है, एक शिप है। इसलिए क्या हो जाएगा हमारे पास, फर्स्ट ऑप्शन ही इसका करेक्ट हो जाएगा, camel is a ship of desert. तो अगर हमारे पास लाइक बोलता तो हमारे पास क्या होता, सिमिली होता। तो यही हमारे पास क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, the camel is the ship of the desert. Next question, which of the following is not written by Arundhati Roy. Arundhati Roy ने कौन सा इसमें नहीं लिखा है? तो ऑप्शंस हमारे पास क्या क्या हैं, the God of small things, the ministry of utmost happiness, interpreter of Maldives and capitalist capitalism a ghost story. तो हमारे पास थर्ड ऑप्शन है इंटरप्रेटर ऑफ मालदीव्स, ये हमारे पास इसकी स्टोरी नहीं है अरुंधति रॉय की, ये किसकी है, झुम्पा लहरी की, ठीक है, झुम्पा लहरी। अब देखो थोड़ा सा अगर मैं आपको हिंट दूं तो आपकी जो pgt के एग्जाम के लिए आप लिटरेचर के लिए पूछते हो कि कौन कौन सा लिटरेचर इंपॉर्टेंट है, तो आपने देखा होगा इसके अंदर ज़्यादातर या तो शेक्सपियर से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं या फिर आपके विलियम वर्ड्सवर्थ हो जाएगा, ठीक है, एस टी कॉलरिज आ गया। अब यहाँ पे झुम्पा लहरी आ गई, तो इंडियन राइटर्स को आप जरूर कवर कर लेंगे, ठीक है। एक हमारे पास एक और आया था हमारे पास राइटर, अभी मुझे रिकॉल, विक्रम सेठ, ठीक है, उसके लिए भी आप पढ़ लेंगे। तो इस तरीके से आप थोड़ा बहुत आइडिया लेते जाइएगा पिछले क्वेश्चन से, पिछले पेपर से, कि इंडियन राइटर्स और सिर्फ जो है आपके ब्रिटिश राइटर्स को उठा करके क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। 120, a thing is beauty is a joy forever is the opening line which poem by the romantic poet John Keats. अब देखिए ये वाली जो बात है ये मैंने आपके सिक्स्थ क्लास का एक चैप्टर था, ठीक है, ब्यूटी, वहाँ पर भी आपको कवर कराया था। देखो ऑप्शंस जो है कहीं से भी आ सकते हैं क्वेश्चंस, तो कुछ नहीं कह सकते। तो सिक्स में आपका ये आया हुआ है पॉम में से कि a thing is thing of beauty is a joy forever, या फिर सिंपल आप कीजिए कि कीट्स को आप कवर कीजिए, कीट्स को आपको कवर करना ही पड़ेगा, बहुत इंपॉर्टेंट राइटर है हमारे पास। तो कौन सा आ जाएगा, एंडीमियन, ठीक है, एंडीमियन है ये हमारे पास किसका है, कीट्स की पोम है, उसमें से ये लाइन जो है इसको ली गई है। नेक्स्ट हमारे पास 120 टू 130 आपके क्वेश्चन जो हैं इस लंदन पोएम विलियम ब्लेक के ऊपर डिपेंड करते हैं। ये मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप madhukipathshala 2 पे मैं जो है शेयर कर दूंगी, आप वहाँ से इसको देख सकते हो, कवर कर लेना वहाँ से। 130 तक मैं आपको नहीं करा रही हूँ, आगे मैं आपको करा देती हूँ। Which of the following sentences is not in the passive voice? Passive voice में क्या नहीं है? अब देखिए पैसिव वॉइस में हमारे पास क्या होता है, एक तो हेल्पिंग वर्ब होती है, प्लस में उसकी थर्ड फॉर्म आती है। तो कैसे लिखेंगे? My car was stolen last night, was आया हमारे पास, हेल्पिंग वर्ब है, स्टोलन थर्ड फॉर्म है, ये तो है। Spanish is spoken in many Latin American countries, तो इज देन थर्ड फॉर्म, तो हेल्पिंग वर्ब हो गई, थर्ड फॉर्म हो गई, ये भी हमारे पास किस में है, पैसिव में है। My house is being painted, अब इसमें क्या होता है, इज एम आर वाले जब अगर हमारे पास क्वेश्चन आते हैं, I N G वाले क्वेश्चन आते हैं, तो उसमें क्या होता है कि एक तो इज एम आर या वोज वर हमारे पास आता है, ठीक है, उसके साथ हमें क्या करना पड़ता है, बीइंग लगाना पड़ता है, देन बीइंग के साथ हमारे पास क्या आती है, थर्ड फॉर्म आती है। तो ये वाला क्राइटेरिया पूरा कर रहा है कि नहीं कर रहा है, कर रहा है। My house is being painted, is am are plus first form I N G, then be plus I N G, then third form, ठीक है। तो is am are then being plus third form, तो ये भी क्राइटेरिया पूरा हो गया, ये भी हमारे पास पैसिव में है। Someone's offered me a better job, someone has offered me a better job, ये भी हमारे पास क्या हो गया, समवन हैज़ ऑफर्ड मी, किसी ने मुझे ऑफर किया अ बेटर जॉब, एक गुड जॉब। अब देखिए अगर हमारे पास हैज़ और हैव आते हैं तो उसके साथ में बीन आता है, हैज़ बीन और हैव बीन, तब हमारे पास पैसिव बनता है उसका और साथ में थर्ड फॉर्म आती है। लेकिन इसमें हमारे पास क्या है, simple someone has offered, has के बाद सीधा थर्ड फॉर्म लगा दिया, तो ये हमारे पास क्या है, जो आपका प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है उससे बिलोंग करता है, लेकिन पैसिव नहीं है, तो इसलिए हमारे पास फोर्थ ऑप्शन जो हो जाएगा इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, I must finish the work today. अब फिनिश से पहले क्या यूज़ किया है, मस्ट किया है। मस्ट हमारे पास किसको शो करता है, चार ऑप्शंस हैं, compulsion, necessity, likelihood and obligation. अब देखिए मस्ट जो होता है वो किसके लिए यूज़ किया जाता है, जब आ, हमारे पास कोई कंपल्शन की बात करता है, नेसेसिटी की बात करता है, दोनों ही केस में यूज़ किया जाता है। लेकिन इसमें मैं आपको ये कहूँगी कि ये नेसेसिटी के केस में यूज़ हुआ है कि मुझे जो है अपना काम आज ही फिनिश करना है, तो ये मेरी नेसेसिटी है। लेकिन आप इसको कंपल्शन के साथ भी जा सकते थे, पर एच एस एस सी जो है इसको आंसर सही मानती है नेसेसिटी को, तो हम नेसेसिटी के साथ जाएंगे। नेक्स्ट देखिए, identify the correct sentence in reported speech. Reported speech में कौन सा करेक्ट है हमें ये बताना है। She told me she enjoys last night's party. अब देखो यहाँ पे टोल्ड भी आया हुआ है, देन फर्स्ट फॉर्म भी आई हुई है, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है ना। जब हमारे पास से, सेज, विल से, इस तरह के क्या अगर हमारे पास क्या आता है रिपोर्टिंग स्पीच में आता है, तो रिपोर्टेड स्पीच में हमारे पास टेंस बदलता नहीं है। लेकिन यहाँ पे तो टोल्ड आया हुआ है, तो इसलिए रिपोर्टेड स्पीच में भी हमारे पास टेंस बदलेगा, तो इसलिए इंजॉयज तो गलत हो जाएगा। The kids said they were happy, kids ने कहा कि वे हैप्पी थे। अब देखो यहाँ पे अब अगर दैट का ऑप्शन देखते हैं तो दैट इन्होंने कहीं पर भी नहीं लगाया हुआ है। तो एच एस एस सी का आपने HTET में अगर कभी ऑप्शन जो हैं रिपोर्टेड स्पीच के पढ़े होंगे तो आपको बहुत जगह ऐसा मिल गया होगा जहाँ पे वो दैट को यूज़ ही नहीं करते हैं। तो इसलिए हमारे पास ये क्वेश्चन ठीक बनता है कि the kids said they were happy, said second form जा रही है, वर भी हमारे पास पास्ट में जा रहा है, तो इसका ऑप्शन अभी रखिए, नेक्स्ट पढ़ेंगे जरूर। He said me he loved me, अब देखो यहाँ पे क्या हुआ कि उसने मुझसे कहा था, कहा था कि ही लव्ड मी, वह मुझसे प्यार करता, तो मी जो है यहाँ पे चेंज नहीं हुआ है, ठीक है। तो मी को अगर यहाँ पे चेंज करेंगे तो इसको जाना चाहिए था। Tom asked where did I live, तो ये I did live जो है, डिड नहीं आता इसके अंदर, हमारे पास सेकंड फॉर्म हो जाती है, इसलिए हमारे पास सेकंड फॉर्म इसने नहीं की है, ठीक है। अब कौन सा ऑप्शन हमारे पास चला जाएगा, सेकंड ऑप्शन चला जाएगा, the kids said they were happy. लेकिन मुझे इसमें थर्ड में भी थोड़ा डाउट हुआ था कि he said me, he loved me. देखिए मैं इसको थोड़ा सा और एक्सप्लेन करना चाहूँ तो अगर हमारे पास ये ये होता कि he said to me, he said to me comma inverted comma to me comma inverted comma I love you, ठीक है, इस तरीके से इसने बोला। अब यहाँ पे क्या आता है कि he told me, he told me that, that तो हम लगाते ही हैं लेकिन एच एस एस सी नहीं लगाता, कोई बात नहीं, कि ही लव्ड, अब देखो आई चेंज होगा किसके अकॉर्डिंग, ही के अकॉर्डिंग तो ही आ जाएगा। देन फर्स्ट फॉर्म की क्या हो जाती है, सेकंड फॉर्म हो जाती है, लव्ड बनेगा, you change होएगा मी के अकॉर्डिंग तो मी आ जाएगा कि ही लव्ड मी। अब यहाँ पे टोल्ड बनना चाहिए था, अब इन्होंने सेड लिखा। अब यहाँ पे ये थोड़ी सी कन्फ्यूजन रहेगी कि सेड क्यों लिखा इन्होंने। अगर उसके पीछे हमारे पास ऑब्जेक्ट आ गया, जैसे कि ऑब्जेक्ट मी आ गया, तो सेड टू करके बोलता है ये सेड टू मी, तो सेड टू मी बोलता तो सेड टू को हम किस में चेंज करते हैं, टोल्ड में करते हैं, तो इसने लेकिन सेड सेड लिख दिया, तो मैं सोच रही हूँ कि इस वजह से ये आंसर गलत है, ठीक है। और थर्ड सेकंड क्वेश्चन हमारे पास इसका सही जाएगा कि द किड्स सेड, अब सेड के बाद इसके क्या नहीं है, ऑब्जेक्ट नहीं है, तो सीधा सेड लेकर के हम दैट नहीं लगा रहे हैं, एंड दे वर हैप्पी, बाकी सारा ठीक है, तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट जाएगा, ठीक है, सेकंड। नेक्स्ट देखिए, which of the following is in the passive voice, कौन सा जो है इसके अंदर पैसिव वॉइस में है। The money was stolen from the bank, was stolen यानी कि चुरा लिया गया, ठीक है, तो वो ही हो गया कि वॉज प्लस थर्ड फॉर्म आती है, ये बिल्कुल ठीक है, ठीक है, यही हमारे पास आंसर आ जाएगा। My friend Tom has a nice house, ये सिंपल सेंटेंस है, हैज़ बोला है, बीन तो नहीं है ना उसके पीछे। The police arrested the burglar, ये सेकंड फॉर्म है, ये पास्ट इंडेफिनिट से बिलोंग करता है, ये हमारे पास प्रेजेंट प्रेजेंट परफेक्ट से था, ठीक है, प्रेजेंट परफेक्ट से नहीं था, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट से ही था, ये मेन वर्ब की तरह काम कर रहा है। Doctors help people who are sick, ये हमारे पास क्या है, प्रेजेंट इंडेफिनिट है, तो इसलिए हमारे पास तीनों ही हमारे पास किस में हो गए, एक्टिव में हो गए, लेकिन ये हमारे पास किस में हो गया, पैसिव में हो गया, यही इसने पूछा था। 134 का ए पार्ट आ जाएगा। We should never get down from a moving train, अब इसने कहा है कि हमें कभी भी चलती हुई ट्रेन से नहीं उतरना चाहिए, तो ये 135 का इसने पूछा कि अंडरलाइन जो वर्ब है नेवर, वो क्या है। नेवर जो है कि किसके लिए, फ्रीक्वेंसी के लिए यूज़ की जाती है, तो ये हमारे पास एडवर्ब है, तो एडवर्ब हमारे पास थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, adverb frequency. Choose the correct reported speech of the following sentence. अब रिपोर्टेड स्पीच फिर से आ गया कि they said comma inverted comma a bad carpenter quarrels with his tools, यानी कि नाच न जाने आंगन टेढ़ा है ना, वो वाली चीज़ आ गई इसके अंदर कि जो काम करना नहीं जानता वो अपने टूल्स को जो है ब्लेम करता है कि यही सही नहीं चल रही। तो they said That a bad carpenter quarrels की क्वारल्स, अब ये क्या है, एक प्रोवर्ब है। देखिए मैं आपको बता देती हूँ, जब भी प्रोवर्ब होते हैं, ठीक है, या फिर कोई यूनिवर्सल ट्रूथ होती है, ट्रूथ यूनिवर्सल ट्रूथ होती है, ठीक है, कोई हैबिट होती है, जब हमारे पास ये आते हैं तो उसमें हमारे पास टेंस चेंज नहीं करते। तो ये प्रोवर्ब है तो इसके अंदर टेंस तो चेंज होगा नहीं क्वारल्स का, ठीक है, तो इसलिए लिख they said that a bad carpenter quarrels with his tools, ठीक है। And they said that a bad carpenter quarrelled है, यहाँ पे गलत हो गया, क्वारल्ड है। देन क्वारलिंग तो बिल्कुल भी नहीं आएगा, वॉज क्वारलिंग, तो तीनों ही ऑप्शन गलत हो गए। ज़रा ढूँढने की कोशिश करने की है ही नहीं तुम्हें कि क्या करना है, क्वारल्स के साथ चले जाएंगे, तो ये फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। 137, which of the following is the correct phonetic transcription of the word development. तो इसके अंदर हमें करेक्ट ट्रांसक्रिप्शन बतानी है। ट्रांसक्रिप्शन में हमारे पास क्या आ जाएगा, सेकेंड डेवलपमेंट, ये क्या रहेगा, डेवलपमेंट, तो डेवलपमेंट ये हमारे पास आ जाएगा। अब ट्रांसक्रिप्शन के लिए बच्चे कई कहते हैं कि नोट्स प्रोवाइड करा दीजिए। टेलीग्राम पे मैं कुछ फ़ोटोज़ जो हैं वो आपके साथ शेयर करूँगी, जो आपके BA first year second year की फ़ोटोज़ हैं नोटबुक्स की, बुक्स की, तो वहाँ पे ये ट्रांसक्रिप्शन बहुत अच्छे से समझाया हुआ है। अगर आप ट्रांसक्रिप्शन करना चाहते हैं तो आप प्लस फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर की जो बुक्स हैं आपकी इंग्लिश की कोर्स की, आप उसमें से कवर कीजिए, हंड्रेड परसेंट आप उसमें से ट्रांसक्रिप्शन अटैम्प्ट कर पाएंगे, है ना पते की बात। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। 138, which of the following sentence is grammatically incorrect. Grammatically हमें इनकरेक्ट बताना है। My house is being painted at the moment, मेरा हाउस जो है अभी अभी पेंट हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है I like it when people agree with me, मेरे को अच्छा लगता है जब कोई, जब लोग जो है मेरी बातों से अग्री करते हैं। You know you are resembled by someone famous, तुम्हें पता है कि तुम किसी एक ऐसे फेमस पर्सनालिटी के साथ रिसेंबल करते हो, मिलते जुलते हो। The restaurant's kitchen is cleaned every every day, ठीक है, एवरी डे जो है किचन, रेस्टोरेंट का किचन साफ होता है, लेकिन इसमें देखो करेक्ट इनकरेक्ट कौन सा है। You know you are resembled by someone famous, मतलब कि you resemble you resemble by someone famous, तुम रिसेंबल करते हो, uh, तो इसमें हमारे पास ये पैसिव वॉइस बनाने की जरूरत ही नहीं थी, तो इसलिए हमारे पास ये इनकरेक्ट हो गया ग्रामेटिकली। नेक्स्ट चलिए, which of the following sentences is grammatically incorrect. Each boy and each girl were punished. अब देखिए यहाँ पे ईच बॉय ईच गर्ल जब भी हम यूज़ करते हैं तो वहाँ पे क्या आता है, सिंगुलर वर्ब जो है यूज़ की जाती है, तो इसमें सिंगुलर वर्ब नहीं है हमारे पास, वर यूज़ किया गया है, तो वॉज पनिश करना चाहिए कि each boy and each girl was punished, तो इसलिए हमारे पास फर्स्ट आंसर ही इसका सही ऑप्शन होगा। I would rather read than talk. अब इसमें पूछा है वुड को अंडरलाइन करके कि वुड जो अंडरलाइन हुआ है ऑक्सिलरी, कौन सी मॉडल ऑक्सिलरी जो है ये शो करती है। अब उसने कहा है कि बोलने से ज़्यादा मैं पढ़ना पसंद करता हूँ, तो कौन सी probability, strong desire, preference and determination. Preference को ही तो दिखा रहा है कि क्या पसंद करता है, बोलने से ज़्यादा वो पढ़ना पसंद करता है, तो बोलने की बजाय तो वो प्रेफरेंस को शो कर रहा है। Next 141, A remedy believed to cure all diseases and prolong life that was originally sought by alchemists, a cure all.
इसमें क्या हुआ कि एक रेमेडी जो बिलीव किया जाता है कि वो सारी डिजीज़ जो होती हैं या प्रोलॉन्ग लाइफ की जो डिजीज़ होती हैं उनको जो है क्योर करने में हमारी हेल्प करती है। वो ओरिजिनली सोट बाय ऑल्केमिस्ट, सोक मतलब कि अपनाना, ठीक है, ऑल्केमिस्ट ने अपनाया, क्योर ऑल, वो क्या होती है, पिनाकिया होती है। क्या होती है, पिनाकिया, ठीक है। पैनल, विगर, एंथुजियाज्म, एंथुजियाज्म और पैनल और ये सब विगर जो है वो उत्साह के लिए यूज़ किए जाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, fill in the blanks in the following questions, correct option हमें बताना है। John talks and talks and talks and yet he never dash anything. अब देखो यहाँ पे क्या हुआ कि वो क्या करता है, बोलता है, बोलता है, बोलता है, लेकिन वो कभी भी कुछ कहता नहीं है, है ना। तो ये हमारे पास सेज जो है इसका करेक्ट आंसर जाएगा। बोल, बातचीत करना लेकिन कुछ कहना, वो दोनों चीज़ क्या हो गई, डिफरेंट हो गई, ठीक है। Are you dash around to my place this evening, तो उसने पूछा है कि क्या तुम मेरे इवनिंग में मेरे प्लेस के आसपास आओगे, तो आर यू कमिंग, आ रहे हो तो कमिंग लिख देंगे हम, are you coming around to my place this evening. Next हमारे पास है 144 कि the property was divided dash the twins. अब ट्विंस हैं, ट्विंस हैं तो दो की बात हो रही है, दो से जब ज़्यादा होते हैं तो अमंग की बात की जाती है, लेकिन जब हमारे पास सिर्फ दो की बात होती है तो हम बिटवीन यूज़ करते हैं, तो क्या हो जाएगा, बिटवीन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। The plan will be sanctioned dash a fortnight. Plan जो है वो सैंक्शन किया जाएगा, यानी कि उसको, अ, अ, पास कर दिया जाएगा कब, विद इन फोर्टनाइट। फोर्टनाइट का मतलब होता है 15 डेज, 15 दिन के अंदर अंदर, तो विद इन 15 डेज हम इसका आंसर मान के चलेंगे within. My parents do not care for rich, क्या डिजर्ट्स, डिजर्ट्स होता है, अम, एक स्वीट डिश, डेजर्ट तो क्या हो गया रेगिस्तान, डिजर्ट की यहाँ पे, अ, एक सिंगुलर में आ जाता है, ठीक है, एंड डेजर्टर ये अलग चीज़ हो गई। तो इसलिए हमारे पास क्या हो गया कि, अ, इसमें डिजर्ट्स को क्या आ जाएगा कि रिच डिजर्ट्स जो है वो, अ, my parents do not care for rich desserts, यानी कि महंगी मिठाइयों के लिए जो है ज़्यादा बोदर नहीं करते। Marconi is generally credited with the dash of wireless telegraphy, किसके लिए, इन्वेंशन के लिए, इन्वेंशन ऑफ वायरलेस टेलीग्राफी के लिए मार्कोनी जो है क्रेडिट पा गए थे। नेक्स्ट है dash is the another name for poverty. Poverty का दूसरा नाम क्या है, देखिए अफ्लुएंस, अफ्लुएंस अमीरी से रिलेटेड होता है, सफिशिएंसी जब हमारे पास कोई चीज़ ऐसी है जो ज़रूरत से ज़्यादा है, यानी कि ज़रूरत के बराबर है, सफिशिएंट है, तो वो लेंगे। एंड पेनुअरी, पेनुअरी का मतलब क्या होता है, गरीबी से रिलेटेड होता है, ये पॉवर्टी से रिलेटेड होता है। और बेनिवोलेंस का मतलब क्या होता है, काइंडनेस, ठीक है, क्या होता है, काइंडनेस, तो ये अलग ही हो गया। तो एफ्लुएंस सफिशिएंसी तो अमीरी से रिलेटेड हो गया, बेनिवोलेंस काइंडनेस से रिलेटेड हो गया, तो पेनुअरी हमारे पास क्या आ गया, इसका करेक्ट आंसर आ गया another name for poverty. And last two questions क्या हैं कि which of the following sentences is correct, दोनों में से, अ, चारों में से हमें करेक्ट सेंटेंस जो है वो फाइंड आउट करना है। At last I have been solving the problem, at last I have solve the problem बोलते या तो हम कि लास्ट में मैंने प्रॉब्लम सोल्व कर दी, या फिर इसने कुछ ऐसा लिया तो I सोल्ड कर दी थी, ठीक है। तो, अ, Jack has been trying to get his book published for ages. अब देखो यहाँ पे फॉर एजेस, फॉर और सिंस जो होता है वो किस में यूज़ करते हैं, अ, परफेक्ट कंटिन्यूस में यूज़ करते हैं। किसमें यूज़ करते हैं? परफेक्ट कंटिन्यूस में, ठीक है। और परफेक्ट कंटिन्यूस में क्या आता है? अगर हम प्रेजेंट की बात करें तो has been, have been plus first form I N G, ठीक है। और पास्ट की बात करें तो had been plus first form I N G, ठीक है। और फ्यूचर की बात करें तो will have been, shall have been, first form plus I N G. तो इसमें हमारे पास देखो हैज़ बीन आ रहा है, फर्स्ट फॉर्म आई एन जी भी आ रहा है, सिंस फोर भी आ रहा है, तो इसलिए हमारे पास ये करेक्ट आंसर है। But so for, so far no one has said yes. My friend has been buying a new car, it looks great. Has been buying थोड़ी ना, मतलब कि खरीद रहा है अभी क्या ये प्रोसेस क्या काफ़ी दिनों से चल रही है क्या, या हैज़ बोट लिखी है या बोट लिखी है, ठीक है, और बाइज लिखी है, खरीदता है। तो I have never been understanding maths, I have never been understanding, कभी समझ में नहीं आ रहा है। आई हैव नेवर अंडरस्टूड, कभी समझ ही नहीं आया है ना, तो उसकी तरीके से हम जा सकते थे। तो सेकंड क्वेश्चन का, सॉरी वन फोर्टी नाइन्थ का हमारे पास सेकंड क्वेश्चन ऑप्शन जो है करेक्ट जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है, as at the interview Sameer answered our questions nonchalantly shrugging his shoulders. अब देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट सा हमारे पास ये क्वेश्चन है, ठीक है। नॉन चैलेंटली की इसको अंडरलाइन किया है, इसने बताया है कि इसका हमारे पास क्या आंसर होना चाहिए। तो नॉन चैलेंटली जब भी हमारे पास किसी वर्ड के साथ एल वाई लग जाता है तो ये बहुत ही सिंपल तरीका है आपको एडवर्ब ढूंढने का, तो ये एडवर्ब ही मानी जाती है हमारे पास। इस तरह के क्वेश्चन आपको बहुत मिल जाएंगे जिसमें आपको लगता है कि वर्ड्स बड़े भारी भारी यूज़ करें हैं, लेकिन उसका मीनिंग बड़ा ईजीली आपको जो है उसका आंसर मिल जाता है। उसमें आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच ही फाइंड आउट करने हैं, तो एडवर्ब हमारे पास इसका करेक्ट आंसर आ जाए, ठीक है। तो ये पेपर मैं आपके टेलीग्राम चैनल madhukipathshala पर भी आपको पोस्ट कर दूंगी और वहाँ से आप इसका जो है, अ, मैंने आपको कहा था कि वन ट्वेंटी, वन थर्टी वन से वन फोर्टी तक, अ, जो है आप इसके क्वेश्चंस आप इसके अटैम्प्ट जरूर कीजिएगा, क्योंकि विलियम ब्लेक की जो पोएम है आपको वो भी, अ, जो है एक बार रिवाइज़ करनी बहुत ज़रूरी है। वन ट्वेंटी वन से शायद था, यस लंदन पोएम थी, ठीक है, ये वहाँ से आप कवर कर सकते हो। अगर वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाइक शेयर कर दीजिए, और इस तरह की और वीडियोस चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। Thank you so much for being with us.